हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम देखने वाले हैं क्लास 12 Biology Handbook के पार्ट बी का practical number 11, study of morphological adaptation of animal found in xeric and aquatic condition और हैबिटाट। तो आज हम देखने वाले हैं एनिमल्स के बारे में। इससे पहले हमने प्लांट्स के बारे में देखा था जो ज़ेरिक यानी कि सूखी जगहों पर और एक्वेटिक जगहों पर पाए जाते हैं। सो आज हम एनिमल्स के बारे में देखने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन इससे पहले कि यानी कि पार्ट ए के एंड पार्ट बी के पहले के 10 प्रैक्टिकल देखने के लिए प्लीज़ प्लेलिस्ट को चेक कीजिएगा। आपको वहाँ पर 12th Biology Handbook answers की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। सारे प्रैक्टिकल्स आपको इस प्लेलिस्ट में एकदम सीक्वेंस वाइज मिल जाएंगे। और अभी जो ये इलेवन प्रैक्टिकल चल रहा है, जल्दी हम ये पार्ट बी के भी सारे प्रैक्टिकल कंप्लीट कर देंगे, तो आपका जो हैंडबुक है 12th Biology का वो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। टाइटल है study of morphological adaptation of animals found in xeric and aquatic condition और हैबिटाट। सो morphological adaptation यानी कि जो बाहरी एडेप्शन होता है, शरीर के बाहर का, यानी कि किसी का पैर छोटा, किसी का पैर अलग होता है। सो मॉर्फोलॉजिकल यानी कि बाहर जिसे हम देख सकते हैं, फिजियोलॉजिकल होता है अंदर का, बट हमें मॉर्फोलॉजिकल देखना है यानी कि जो बाहर से आसानी से दिख जाते हैं एडेप्शन ऐसे। सो एम है study of two animal is found in xeric यानी कि desert aquatic conditions with respect to their morphological adaptation. So सबसे पहले हमें केमल यानी कि ऊंट के बारे में पढ़ना है कि ऊंट में क्या-क्या एडेप्शन होता है। तो हम सबको पता है कि ऊंट रेगिस्तान में यानी कि ज़ेरिक कंडीशन में पाया जाता है, जहाँ पर पानी नाम मात्र के लिए खाली होता है। सो ऊंट हमें पता है कि क्या होता है, ऊंट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं क्योंकि वो पानी को, वाटर को स्टोर करता है, उसे बहुत दिनों तक भूख नहीं लगती है। सो वही हमें यहाँ पर एडेप्शन उसके पढ़ने हैं। तो यहाँ पर आप इसका डायग्राम देख सकते हो ऊंट का। ये इसका ऊपर पार्ट जो है वो हम्प है, एक्चुअली वो हड्डी नहीं होता। बहुत लोगों को लगता है कि वो एक उठा हुआ हड्डी होता है, बट वो हम्प होता है जिसमें वो फैट को स्टोर करता है। देन इसकी नाक है, उसके लॉन्ग आई लेशेस हैं यानी कि जो आँख की झिल्लियाँ रहती हैं, ठीक है, जिसे हम पलक कहते हैं। सो वो उसका बहुत बड़ा होता है जो आँख में रेती जाने से बचाता है। Then flesh and fleshy pad यहाँ पर आप देख सकते हो एक कैमल है। दूसरा एनिमल है कंगारू रेट। ये एक्चुअली एक एनिमल है जो कि साउथ अमेरिका रीजन में पाया जाता है, जो महीनों तक सालों तक पानी पीता ही नहीं। एक्चुअली उसे पानी कभी नहीं लगता ज़िंदगी में, क्योंकि उसका शरीर बहुत छोटा सा होता है, उसमें जो प्रोसेस होती है बहुत फास्ट होती है, और वो जो एनिमल्स को, कीड़े मकोड़ों को खाता है तो उससे उसकी पानी की रिक्वायरमेंट जो होती है वो पूरी हो जाती है। सो ये इसका आप देख सकते हो डायग्राम कंगारू रेट।
उसके बाद हम देखते हैं एक्वेटिक एनिमल। इससे पहले हमने दो देखे एनिमल जो कि लैंड पर पाए जाते हैं, अब पानी में पाए जाने वाले पाए जाने वाले एनिमल्स का अडेप्शन देखते हैं। सो, सबसे पहले है फ्रेश वाटर का फिश जो कि है रोहू जिसे हम कहते हैं, और इसका साइंटिफिक नेम है लेबियो रोहिता। सो इसका आप एडेप्शन देख सकते हो। और इसका सबसे खास बात है, यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट इसका फीचर है लेबियो इज़ अमोनोटेलिक, यानी कि ये जो एक्सक्रीशन होता है ये अमोनिया एक्सक्रीट करता है। उसके बाद अगला है डॉल्फिन। तो जो डॉल्फिन है देखो यहाँ पर क्या दिया है, it is a mammal and not a fish, यानी कि ये मछली नहीं है, एक ये मैमल है, स्तनधारी है जो कि दूध देता है, क्योंकि इसमें मेमोरी ग्लैंड होता है, मिल्क प्रोड्यूस करता है, लैक्टेशन करता है, ये फिश नहीं आता है, ठीक है। सो इसके बाद आप देख सकते हो it has a streamline smooth and furless body to reduce friction, यानी कि जो इसकी चमड़ी होती है बहुत स्मूथ होती है, इस पर ऐसे कांटे वगैरह जो बाकी की मछली होते हैं, जैसे बाकी की मछलियों पर फर वगैरह होता है, तो इसमें डॉल्फिन में होता नहीं है, क्योंकि स्मूथली ये वाटर में फ्लो करता है। सो ये इसका आप देख सकते हो, इसके यहाँ पर फ्लिपर होते हैं, देन फ्लंक होता है जो कि इसे स्मूथली स्विम करने में मदद करता है। सो ये चार एनिमल आपने देखे, जो फर्स्ट टू थे वो लैंड वाले एनिमल थे, सेकंड टू वाटर वाले एनिमल थे, और उसका अडेप्शन आपने देखा। आप चाहे तो इसे अपनी बुक से अच्छे से पढ़ सकते हो। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक धमाकेदार चीज़ के बारे में बताना चाहता हूँ। Unacademy आपके लिए लेकर आए हैं Unacademy prodigy talent reward examination, stand a chance to win education for life, यानी कि स्कॉलरशिप टेस्ट है। अगर आप इसमें जीतते हो तो आपको लाइफ टाइम जो स्कॉलरशिप है वो मिलेगा। इसका स्ट्रक्चर आप देख सकते हो, क्लास सेवन से लेकर ट्वेल्थ तक I T, NEET, J double E सबके लिए है। इसका स्ट्रक्चर आप देख सकते हो। सो, यहाँ पर देखो टोटल चार टेस्ट होने वाले हैं। पहला टेस्ट जो है वो जनवरी तेईस को, दूसरा जनवरी उनतीस को, तीसरा फरवरी छः को और चौथा जो है वो फरवरी तेरह को होगा। क्लास सेवेंथ एंड एट का टाइमिंग देख सकते हो। अगर बात की जाए क्लास इलेवेंथ की तो क्लास इलेवेंथ का दस बजे होगा, ठीक है, चारों दिन। उसके बाद अगर नीट वाले हैं आप, क्लास ट्वेल्थ ड्रॉपर्स हैं, सो आपका जो फर्स्ट टेस्ट है वो दो बजे, दूसरा दो बजे जनवरी उनतीस को, तीसरा भी दो बजे जनवरी फरवरी छः को और चौथा भी फरवरी तेरह को दो बजे होगा। तो ये इसका स्ट्रक्चर है। अगर आप इसमें जीतते हो तो आपको लाइफ टाइम स्कॉलरशिप मिलेगा, साथ ही जो दूसरे रैंकर्स होंगे उनको भी मिलेगा रिवॉर्ड। रैंक वन वाले को मैकबुक एयर, दूसरा जो रैंक दो से तीन के बीच में रहेंगे उन्हें एप्पल आईफोन, रैंक फोर से फाइव उनको एप्पल आईपैड, देन रैंक छः से चालीस तक उनको Amazon Echo Dot, then rank forty one से सौ तक उनको अमेजोन का गिफ्ट वाउचर मिलेगा। तो ये टेस्ट सिर्फ तीस मिनट का होगा और ये तीस मिनट में आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है एनरोलमेंट के लिए, हमारा कोड एस एम एस यूज़ कर लीजिएगा।
और सिर्फ इतना ही नहीं है, Unacademy आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए, क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम के लिए फ्री टेस्ट सीरीज लेकर आया है। इसमें आपका पीसीएम भी, इसके सारे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको कवर किए जाएंगे। आपको इसमें जो भी टेस्ट सीरीज दोगे, ठीक है, तो आपका एक आइडिया हो जाएगा बोर्ड एग्जाम के लिए कि कैसे क्वेश्चन आते हैं। साथ ही आपका जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसका भी आइडिया हो जाएगा। तो ये टेस्ट सीरीज चालू है, हर शनिवार और रविवार को नौ बजे और दस बजे होता है। तो इसका जो भी आपका डाउट वगैरह है सब कुछ क्लियर हो जाएगा। लाइव सेशन होगा, उसके बाद आपका जो भी डाउट वगैरह है वो भी क्लियर करके लिया जाएगा। इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हमारा कोड एस एम एस यूज़ करके आप इसमें एनरोल कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। आगे चलते हैं वीडियो में। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं। सबसे पहला है enlist morphological adaptation in desert animals. So morphological यानी कि बाहर के ऐसे अडेप्शन जिसे हम देख सकते हैं अपनी आंखों से। तो सबसे पहला आपको लिखना है some desert animal have body part specially adapted for fat storage, example camel hump and आप यहाँ पर देख सकते हो। तो कुछ ऐसे जो एनिमल्स होते हैं डेजर्ट में पाए जाने वाले, उसका जो बॉडी है वो फैट स्टोरेज के लिए बना होता है। जैसे कि कैमल का जो ऊपर का वो निकला होता है कुबड़, जिसे हम हम्प बोलते हैं, उसमें उसका फैट स्टोरेज होता है एनर्जी के प्रोडक्शन के लिए। देन दूसरा है fat when digested yield greatest amount of metabolic water of any nutrient. So यहाँ पर आप इसका अडेप्शन देख सकते हो। आगे दिया है enlist the morphological adaptation in aquatic animal. So अभी हमने देखा डेजर्ट एनिमल के बारे में, अब एक्वेटिक एनिमल के बारे में। सो, इसका आप आंसर देखो, the bodies of most aquatic animal are streamline, यानी कि एक सीधी रेखा में होती है। A streamline body shape in one that is narrow of both end and broad in the middle, यानी कि एक नाव की तरह होती है, आप यहाँ पर देख सकते हो, जो उन्हें पानी में जाने में मदद करते हैं, फ्रिक्शन कम होता है, उन्हें कम एनर्जी का यूज़ करना पड़ता है। इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हो, पेंगुइन, डॉल्फिन, फिश। थर्ड है गिव फंक्शंस ऑफ। सबसे पहला है हम्प, यानी कि जो कैमल का ऊँट का ऊपर का निकला हुआ भाग रहता है, सो उसमें जो उसका फैट है यानी कि चर्बी जो है वो एनर्जी के लिए स्टोर होता है, और जब भी उसे खाना वगैरह नहीं मिलता तो वो जो कैमल होता है उस फैट का, उस चर्बी का यूज़ करके मेटाबॉलिक वाटर बनाता है और बहुत सारे अदर जो न्यूट्रिएंट है उसे बनाता है, अपनी एनर्जी, अपनी भूख को शांत करता है। अगला है गिल्स। सो गिल्स जो है वो मछलियों में पाया जाता है। Gills are evaginated respiratory surface use for breathing in water. So जो फिश होती हैं जैसे कि रोहू, उनमें गिल्स होता है, जिसे हम हिंदी में गलफड़े कहते हैं और मराठी में क्या कहते हैं आपको पता होगा तो कमेंट करके बताइएगा। सो उसके थ्रू वो रेस्पिरेटरी अपना जो भी काम है वो करते हैं। अगला है फ्लिपर, यानी कि जो डॉल्फिन के पास होता है, जो डॉल्फिन के दो हाथों की तरह होता है। तो फ्लिपर का जो इस्तेमाल है वो यूजुअली वो स्विमिंग के लिए ही करते हैं। फ्लिपर का मतलब ही होता है जो स्विमिंग के लिए काम आए ऐसा। देन अगला है कोडल फिन। तो यहाँ पर आप इसका आंसर देख सकते हो। उसके बाद ये दिया है चौथा enlist cursorial adaptation in desert animals. So यहाँ पर आप देखते हो adaptation for cursorial locomotion in desert animal include increase stride length by increase in limb bone strength, adaptation of digitate और अनगुलेट स्टेंस। सो यहाँ पर आप इसका आंसर देख सकते हो। सो, यही था आज का वीडियो। आई होप आपको सारे जो आंसर है वो समझ में आ गए होंगे। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, आपको कुछ डाउट होगा तो वहाँ पर पूछने के लिए। मिलते हैं अन्य किसी वीडियो में, धन्यवाद।